नमस्कार, AquaTreat में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज का टॉपिक है Epizootic Ulcerative Syndrome. एपिजूओटिक का मतलब एनिमल से संबंधित, लाल धब्बे की बीमारी EUS। तो शुरुआत करते हैं। Here we go to our first slide. Fresh water fungus है Epizootic Ulcerative Syndrome. बहुत ही ख़राब बीमारी है। एक बार एडवांस स्टेज में पहुंच जाए तो फिर मछली का मरना तय है और कोई इलाज भी नहीं। पानी का फंगस है, Red spot disease बोलते हैं, Mycotic granulomatosis यानी कि MG भी बोलते हैं। कंटेजियस डिजीज़ है, छुआछूत की बीमारी है। एफेनोमाइसिस इन्वेडेंस ये फंगस का नाम है, Oomycetes है। ट्रिगर जो है इस बीमारी का वो बड़ा स्पेसिफिक है। लो टेम्परेचर और heavy rainfall में ये बीमारी आने की पूरी संभावना रहती है। बॉडी के सरफेस एरिया में होता है, मोस्टली लेटरल एरिया में, लेकिन पार्श्व साइड में दोनों तरफ घाव होते हैं, लेकिन कहीं भी हो सकता है। छोटी मछलियों में और फिंगरलिंग्स में बहुत प्रेवलेंट है, बहुत ज़्यादा होता है। इसे Ulcerative Mycosis भी कहते हैं। मछली की त्वचा पर लाल धब्बे पड़ जाते हैं। ये धब्बे बाद में घाव बनने के लिए फैलते जाते हैं। ये देखिए, ये यहाँ पर इस तरह से लाल रंग का निशान आया, देखिए साइड में है, पार्श्व एरिया में, लेटरल साइड, लेटरल एरिया। उसके बाद घाव और ज़्यादा व्यापक हो जाता है, त्वचा की क्षति हो जाती है और फिर इनका इरोजन शुरू हो जाता है। त्वचा में इरोजन हो जाता है, बीमारी बढ़ने लगती है और उसके बाद उस घाव में जो गले हुए उत्तक होते हैं वो और फफूंदी के तंतु वो भरे हुए मिलते हैं। ये देखिए, बड़ी भयावह स्थिति हो जाती है ये। इसके बाद मछली के जो आंतरिक ऑर्गन्स हैं, अंगों पर ग्रेनुलोमा का विकास होने लगता है। ग्रेनुलोमा जो है वो तब बनता है जब प्रतिरक्षा की कोशिकाएं आपस में गुच्छा बनाकर संक्रमण या सूजन वाले स्थान पर छोटे-छोटे पिंड बनाती हैं। ये शरीर का एक बाह्य आक्रमण या बाह्य रोग से लड़ने का तरीका है, जिसमें बैक्टीरिया, वायरस, फंगस इन सब के संक्रमण को एक क्षेत्र में प्रतिबंधित करके सीमित किया जाता है, ताकि वो बीमारी, वो वायरस या वो बैक्टीरिया, वो जो कोई भी है, बाहर का फॉरेन एजेंट यानी कि बाहर से आई हुई कोई चीज़ जो है वो फैलने ना पाए शरीर में।
बाद में सेप्टिसीमिया होने लगता है। सेप्टिसीमिया जो है रक्त के अंदर विष जब होने लगता है तब उसे बोलते हैं। रक्त विषाक्तता सही में कहा जाए तो सेप्टिसीमिया को कहते हैं। इसके बाद ऑस्मो रेगुलेटरी जो बैलेंस है वो मछली का पूरी तरह से नष्ट हो जाता है, बिगड़ जाता है और वही मछली के डेथ का कारण बनता है। EUS में जो लीजन्स बनते हैं, घाव बनते हैं, वो बहुत बदसूरत होते हैं, देखने में बहुत ख़राब लगते हैं, कुरूप होते हैं। और जो ये बीमारी की शुरुआत होती है ये छोटे-छोटे आकार या पॉइंट से भी शुरू हो सकती है और बाद में ये बढ़ती जाती है। ये भी देखिए काफ़ी बड़ी हो गई, शुरुआत छोटे बिंदु से हुई और फिर इसे जो है बड़े हो गए। छोटे-छोटे जो है लाल रंग के धब्बे, फिर उसके बाद वो रक्तस्रावी धब्बे बन जाते हैं, फिर स्थानीय सूजन होने लगती है, फिर शरीर की सतह पर स्थानीय उभरे हुए से क्षेत्र दिखाई देने लगते हैं, शल्कों की हानि हो जाती है यानी स्केल्स की, त्वचा का क्षरण होने लगता है यानी कि त्वचा में नुकसान शुरू हो जाता है, शल्कों के नीचे की जो त्वचा है उसमें लाल रंग के क्षेत्र बनने लगते हैं और जो नीचे का मस्कुलेचर है यानी कि जो मांसलता है वो बिल्कुल ऊपर आकर के खुल जाती है, फट जाती है। ये देखिए, ज़्यादातर ये पार्श्व सतह पर होता है जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया, लेकिन ये किसी भी जगह भी हो सकता है। इस बीमारी का प्रकोप भारी वर्षा और बाढ़ की घटनाओं की वजह से होता है। तापमान में गिरावट हो, क्षारीयता में कमी हो, लवणता में कमी हो और एसिड सल्फेट वाली कोई मिट्टी के क्षेत्र है आसपास जहाँ से बहकर पानी अगर तालाब में आए तो वो पानी जो होता है जिसको अपवाह जल बोलते हैं, वो अगर अम्लीकृत है यानी उसमें एसिड की मात्रा ज़्यादा है तो उससे भी ये बीमारी जुड़ी हुई है। पैरासाइट यानी कि परजीवी और रेब्डोवायरस भी इस बीमारी से जुड़े हुए हैं, वो उसमें आके सेकेंडरी इन्फेक्शन करते हैं। रेब्डोवायरस जो है वो एक आरएनए वायरस है और इनके होस्ट जो है वो बहुत सारे हैं। वो वर्टिब्रेट्स हैं, उसमें स्तनपायी जानवर भी हैं, हम लोग भी शामिल हैं उसमें, इनवर्टिब्रेट्स भी हैं, पौधे भी हैं, फंगस भी है और प्रोटोजोआ भी है। इससे रेबीज़ इंसेफेलाइटिस होती है, बड़ी बेकार बीमारी है, इसमें दिमाग में सूजन हो जाती है और फिर ये मृत्यु के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता। और ये एक एंशियंट ग्रीक वर्ड है रैबडॉस, उसका मतलब होता है रॉड, तो ये वायरस रॉड शेप का होता है, इसी से इसका नाम पड़ा है रैबडो वायरस।
तो ये रैप्डोवायरस और ये जो परजीवी हैं, ये इसके अंदर घुस करके सेकेंडरी इन्फेक्शन पैदा करते हैं। ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया जो है वो भी इनके लीजन्स को इफ़ेक्ट करते हैं और स्थिति को और ज़्यादा ख़राब कर देते हैं। तो एक बार ये तय हो जाए कि ये बीमारी आ गई है तब इसके इसका इलाज किया जाए। इसका इलाज ये है कि आप सीफेक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। सीफेक्स को एक litre per hectare metre depth के हिसाब से डालें। सीफेक्स जो है वो सीफा द्वारा बनाया गया है, बहुत अच्छी चीज़ है, ये पॉन्ड सैनिटाइजेशन कर देगा। जो रोगग्रस्त मछली है उसे अच्छी गुणवत्ता के साफ पानी में रखने से वो मछली ठीक हो सकती है, केवल तभी जब घाव बहुत ज़्यादा व्यापक ना हो, और उपचार के बाद अक्सर जो है गहरे निशान रह जाते हैं। और एक चीज़ का ध्यान रहे कि जब ये बीमारी बढ़ जाती है, यानी कि उन्नत स्तर पर चली जाती है, तब इस बीमारी के लिए कोई भी प्रभावी इलाज जो है, उपचार, वो संभव नहीं है। इसलिए इस बीमारी को शुरू में ही रोकना बहुत ज़रूरी है। बीमारी पर नियंत्रण हासिल करने के लिए उन्मूलन यानी कि पूरा का पूरा लॉट ही हटा दिया जाए, बहिष्करण यानी कि एक्सक्लूजन, जो मछलियाँ बीमार हैं उन्हें निकाल लिया जाए, प्रबंधन, निगरानी और उपचार, ये सब चीज़ों का अगर आप इस्तेमाल करेंगे एक बढ़िया तरीके से, तभी इस बीमारी पर कंट्रोल कर पाया जा सकता है। तो जो भी इलाज करना है उसके लिए गवर्नमेंट की गाइडलाइंस या यूएसएफडीए की गाइडलाइंस का ज़रूर प्रयोग करें। सारी चीज़ें एनवायरनमेंट फ्रेंडली होनी चाहिए, जो अप्रूव्ड ड्रग्स हैं उन्हीं का इस्तेमाल हो। इसके बाद एक और Fungal disease के बारे में बताएंगे, ब्रैंकियोमाइकोसिस के बारे में। उसके बाद एक जनरल फंगस के लिए क्या ट्रीटमेंट का पद्धति होनी चाहिए उस पर एक अलग वीडियो बना देंगे। EUS से जो संक्रमित मछली है उसको दफनाया जाए या उसे भस्म करके ठीक तरह से निपटाया जाना चाहिए। उसे इधर उधर किसी दूसरे पानी में या कहीं आप नहीं छोड़ सकते। जैव सुरक्षा के कुछ मेजर्स हैं जिनका अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो ये बीमारी जो है फार्म पर आने ही नहीं पाएगी। उसमें अच्छी फार्म की स्वच्छता, अच्छी तरह से हैंड वॉश करिए, हाथ धोइए, दो टैंक के बीच में या तालाब के बीच में जाएं तो हाथ पैर धो के जाएं, सबका नेट अलग अलग हो, उनके जो भी सामान है वो अलग हो, उनके स्टॉक्स अलग हों, और उसमें जो है नियमित रूप से सारी कीटाणु शोधन की जो प्रक्रिया है वो कायदे से किया जाए, अच्छे पालन पोषण के तरीके इस्तेमाल किए जाएं, अच्छी जल गुणवत्ता का प्रबंधन किया जाए, रिकॉर्ड रखा जाए, रेगुलर मछलियों की मॉनिटरिंग हो और लिखित रूप से सबका रिकॉर्ड रखा जाए। तो एक अच्छा अगर आप रिकॉर्ड कीपिंग रखेंगे तो जो पर्यावरण का अवलोकन भी आप करिए, स्टॉकिंग का रिकॉर्ड रखिए, कितनी मछली कहाँ आई कहाँ गई, ये सब चीज़ों का अगर पूरा रिकॉर्ड रखेंगे तो इससे ये बीमारी आने ही नहीं पाएगी। तो आप जो भी इलाज तय करें अपने फार्म के लिए वो एनवायरमेंटली फ्रेंडली होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। और अगर ये बीमारी आपके फार्म पर आई है तो आप अपने यहाँ की मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस, प्रोसीजर्स, डिज़ाइन सबको इवेलुएट करिए और ये देखिए कि कहाँ कमी है उसे दूर करिए ताकि दोबारा ये बीमारी आपके फार्म पर ना आए। तो epizootic ulcerative syndrome bye bye. नए वीडियो में मिलते हैं गिल रॉट डिजीज़ के साथ, ब्रैंकियोमाइकोसिस। तो इस वीडियो से अगर आपने कुछ नया हासिल किया है, कुछ सीखा है, तो कृपया लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो जल्दी ही मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।